नमस्कार सेटे न्यूज देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ राहूल जिन्दा दिन भर के तमाम खबरों से आपको रुबरू कराएंगे पहले नज़ा डाली आज की हिरलाइन्स पर सहीद भगत सिंग और अस्फाक उल्ला खाँ फुटबॉल टूर्नमेंट का हुआ सांदार समापन जारखंड की टीम ने मारी बाजी महरास की टीम को दो एक से हराया मोंगिया ग्रूप के चेर्मेन सरदार गुनवन सिंग सलूजा समेत कई गनमाने लोगों के हाथों पुरस्क्रित हुए खिलाडी अलकापुरी में एक चोर की आई सामत चोरी करने के दौरान ग्रेह स्वामी ने ख़देड कर पकड़ा कि अस्थानिये लोगों ने पिटाई बाद में किया गया पचमबा पुलिस के सुपूर्द योजनाओ में अनिमित्ता की जाज के लिए सरिया परखंड पहुँचे डिडिसी मुकुन दास नगर के स्वारी पंचायत में जाकर की सिकायतों की संपुस्टी कहा कुछ मामलों में गरबरियां हुई है उजागर आगे भी की जाएगी जाज परताल और धन्तेरस को लेकर गुलजार हुआ सहर का बाजार मौसम की दगाबाजी से ससंकित थे दुकांदार वा खरीदार साम के वक्त बारिस छूटी तो उमर पड़े खरीदार देर साम तक हुई जम कर खरीदारी अख़बर विस्तार से पचंबा तितरिया मैदान में खेले जा रहे सहीद भगत सिंग और अस्फाकुल्ला खाँ फुटबॉल टूर्नामेंट का समापन बेहत धुंधाम से हो गया टूर्नामेंट के आगरी दिन तीन मैच खेले गए बाद में विजेता टीमों को पुरिस्कृत किया गया सहीद भगत सिंग और अस्फाकुल्ला खाँ फुटबॉल टूर्नामेंट का सांदार आगाज पिछले दिनों पचंबा तेतरिया मैदान में हुआ था इस टूर्नामेंट का आयोजन कैरियर कैमपस और स्पोर्ट्स एडिक्शन ग्रूप के द्वारा किया गया था वहें इसके मुख्य प्रायोजक मुंग्या टीम्टी ग्रूप था और सह प्रायोजक होम एलेक्ट्रोनिक्स था सुक्रवार को इस टोर्नामेंट के आखरे दिन तीन मैच खेले गए यहां सेमी फाइनल मैच दिल्ली बनाम महरास्ट के बीच खेला गया जिसमें महरास्ट एक जीरो से जीत कर फाइनल में जगह बनाया दूसरा सेमी फाइनल नागपूर बनाम जारखंड के बीच खेला गया जिसमें जारखंड एक जीरो से मैच अपने नाम किया और फाइनल में दूसरी टीम बनी इसके बाद final match खेला गया महराष्ट बनाम जारखंड जिसमें जारखंड 2-1 से जीत कर champion बना जारखंड के संतोस कुमार को man of the match चुना गया और फिरोज को best player of the tournament चुना गया final trophy और runner trophy मोंग्या गुरूप के चेर्मेन गुल्मन सिंग सलूजा और असफाक के द्वारा दिया गया आयोजन समिती से राजे सिन्हा, मेराज खान, असफाक खान, चांड, इमरान खान, अरबिंद कुमार, गुफरान, नकुल कुमार, आसिफ, नुरूल आदी मौजूद रहे वहीं रेफरी की भुमिका में मुनवर, एवंग सिराज, गुड्डू, अमीर, कपिल सिंग, आदी मौजूद थे यहां कॉमेंट्रेटर की भुमिका अफाफूल के द्वारा निभाया गया रिमजिम फुहारों के बीच सुरू हुए मैच में उपायुक्त राहूल सिना भी पहुँचकर खिलाडियों की होसला अपजाई की मौके पर पचंबा थाना प्रभारी सर्वानन सिंग समेत सहर के कई गनमानी लोग उपस्थित रहे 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 ट्रॉशी विया खिले खिलाडियों की मैंसिना की प्रायकत लोग उपाई तेडिस हैवे ग्लाडियों की की तो पार अपागे चिल्लिडर्रा ये गागेों की तेटीर है। तर दो दो है तर दो राई कल दो घर कर्क आए नहीं तर दो दो जो जाई कर दो मिन जाए जाए बार है जाए ग्याई घ्ली एुड़की जाए जा दो जाए जाए एक एक डाए प्यूलिज प्यूटे विभिन विकास कार्यों में अन्यमित्यिता की सिकायत मिलने के बाद सुक्रवार को डिडेची मुकुंधदास सरीय प्रखंड के नगर के स्वारी पंचायत में पहुँचे और मामले की जाँच परताल की सर्या प्रखंड के नगर केसवारी पंचायत में प्रधान मंत्री आवास मनरेगा तथा 14. वित योजना के तहट किये गए विभिन कारियों में मिली सिकायत के विरुद्ध उपविकास आयोक्त मुकंददास सुक्रवार को नगर केसवारी गाउं पहुँचे इस दोरान उन्होंने मिली सिकायत की जाच की मौके पर उन्होंने कई लोगों से बयान भी लिया वहीं कार्य इस्थल की भी उन्होंने जाच की इस संबंद में उपविकास आयोक्त सिरिदास ने कहा कि नगर केसवारी गाउं से सिकायत मिली थी कि सरकार द्वारा चलाय जा रह विभिन योजनाओं में अनियमितिता बरती गई है जिससे लेकर जाच की गई इस दोरान रोजगार सेवक, सिकायत करता तथा ग्रामीन मौजूद थे पंचायत सेवकों की हर्ताल के कारण उनकी अनुपस्थिती रही बताया गया कि प्रधान मंत्री आवास योजना में पैसे लेन देन की सिकायत मुख्या के विरुद लगाई गई थी इस पर लाभुकों का स्टेटमेंट लिया गया पंचायत सेवकों की हर्ताल में चले जाने के कारण वित्तिय लेखा जोखा उपलब्द नहीं हो पाया जिसके कारण उसकी जाच नहीं हो पाई उन्होंने कहा कि कमो बेस जाच में दोनों तरह की बातें आई हैं जितने सिकायते थी वह पूर्णता सही नहीं पाई गई परंतु यह भी नहीं कहा जा सकता कि सिकायतें बिल्कुल निराधार है दो तीन योजनाओं में सिकायतें सही प्रतित हुई हैं इसके आधार पर रिपोर्ट बना कर प्रखंड विकास पदाधिकारी पुसकर सिंग मुंडा, मुख्या सुनिता देवी, रोजगार सेवक लक्षमन यादव, बबलु मंडल, मुन्नी देवी, सुनिता देवी, आसा देवी, रामकिसन मंडल, लक्षमन रविदास सहीत, काफी संख्या में लोग उपस्तित थे सर्या पुर्खंड के नगर के स्वारी पंचायत में, मन्रेगा एवंग अन्य योजनाओं की कुछ सिकायतें थी, उसी के जांच करम में आज गए थे मन्रेगा के रोजगार सिवक उपलब थे, पंचात सिवक अभी हड़ताल पर हैं, रोजगार सिवक द्वारा उपलब कराएगा और बिक्यो द्वारा उपलब कराएगा लिस्ट से, हमने कुछ योजनाओं के जांच की, जो सिकायत करता थे, वो हम मौजुद थे, पूरे ग् बढ़ताल में रहने के कारण, फोटिन फिनांस का रेकाड़ प्लब दिनी हो पाया, इसलिए फोटिन फिनांस की जांच नहीं के लिए, कमो बेस जांच में दोनों तरह की बातें आई हैं, जितनी सिकायत थी वो पूर्णता, सिकायत सही नहीं पायागा, लेकिन ये भी नही सकता कि सिकायत तर बिल्कुल निराधार था, दो-तिन योजनां में सिकायत हैं, सही परतित हुई है, इसके आधार पर रिपोट बनेंगे बनवासी विकास आसरम और जागो फाउंडेशन के सौजने से सुक्रवार को होटल मीर में बाल विवाह के खिलाप एक अभियान की लौंचिंग की गई, मौके पर सहर के कई गनमाने लोग मौजूद रहे बाल विवाह के खिलाप एक अभियान की आपचारिक लौंचिंग सुक्रवार को होटल मीर में की गई, इस कारिक्रम का योजन वनवासी विकास आसरम जागो फाउंडेशन तथा जीले के अन्य संस्थाओं के द्वारा किया गया, इस दौरान बाल विवाह के खिलाप हस्ता अच्छर अभियान भी चलाया गया, मौके पर समुह चर्चा के दौरान भविस्य की योजनाओं पर कारियन नीती बनाई गई, कारिक्रम का संचालन यहां सरोजीत कुमार कर रहे थे, मौके पर सरोपृथम अतीतियों के द्वारा दीप प्रोजलित कर कारिक्रम की सुरवात की गई, जिसमें गरेडी कॉलेज के प्रोफेसर डॉक्टर अनोज कुमार, जिला परिशत सरस्य किरन वर्मा, हड़ी रोग विसेशग्य, डॉक्टर रेतेस, जिला संरच्छन पराधिकारी जितु कुमार, मौहमद अहमद अली, बनवासी के सचिव सुरेश सक्ती, अभिव जियान समिती के सरोजीत कुमार, पतंजली महिला समिती की पुसपा सक्ती, यूथ कल्चुरल सोसाइटी के संजोजक सोमनात केशरी आदी के द्वारा किया गया, मौके पर निकी मिसरा, संकल पेक मुहिम बदलाव की ओर से पूजा कुमारी और उनकी पूरी टीम उपस्तित इस दोरान कहा गया कि Girls Not Brides एक Global Network है जिसके द्वारा विस्व के 100 देशों में 1300 मेंबर संस्थाओं के साथ साथ बाल विवास से मुक्ति के लिए एक साजहा अभियान चला रहे हैं इसी अभियान के तहट आज गिरेडी में भी इसकी लॉंचिंग की गई हैं मौके पर गिरेडी जिले में बाल विवास की इस्थिती के बारे में भी विस्तार से चर्चा की गई यहां इस कारिक्रम के आयोजन में चाइड लाइन के अनन्त कुमार, गोपाल तिवारी, संतोस पांडे, मंजूर, कंचन, रीता, स्वेता, प्रीती, भीम, आदी का सहयोग एहम रहा यहां कारिक्रम में धन्यवाद ग्यापन, उमेश्त तिवारी के द्वारा किया गया में थी, तो शिफ्स क्लास से ही मेरे माँ बापने प्रेसर किया कि तुमारा साधी कर देना चाहिए तो हमको लगा कि साधी आभी हमको नहीं करना, हम इसमों को समझाएं कि बोले हमको साधी नहीं करना, अभी मुझे पढ़ने कि वहम उन्हें आभ में पढ़ूंगी तो में मुझे ठीक है लेकिन उतना दुम्हारे इतना बढ़ाएगा खर्च है वह साध में नहीं उठाव पाऊंगी तो मैं चाहते हूं कि अभी तुमारे साधी करना, तो हम बढ़े कि नहीं अपने साधी नहीं करें, मेरा फर्स स्टेप था, चाहब लगा कि ना तुम हम ल से जुड़े हुए हैं, तो हमारी सिंधी थी, उनका बहुत भूत हम धन्यवाद करना जाओंगी, कि उनके वजासे आज हम लोग जितनी सारी रहकिया हैं, टेक सेंटर में, आज हम लोगों को एक सा चख़ा मिला है, जहां हम लोगी अच्छे तरीके से भूल मिल पाते हैं, अगर लोगों को सेंटर इतनी सारी लड़कियां हम लोग हैं प्लेस नहीं मिल पाता है एक ग्लोबल नेटवर्क संस्था है जो पूरे विशो में बाल विवा के खिलाब मोहिम चला रहा है कई साधेदार संस्थाओं के साथ जिसमें गॉब्मेंट के लोग नन गॉब्मेंट के इस्तिजूशन सारे ल बनाना बाल विवा अमुप्त विशो बनाना वाल विवा अमुपत जारघंट बनाना और आज गल्स नोट ब्राइट का इस्टिंग डिस्टिक की लॉंचिंग का देट था अब उप्चारिक रुफ से इस जिले में बहुत सारे 600 संस्थाओं के सभी जिलों में लॉंच कि गल्स नॉट ब्राइट्स जो है वो एक ग्लोबल और्गनाइशन है जो संस्थाओं को एक मंच देता है अपनी आवाज विश्वर्ण के अस्तर पर पहुंचाने के लिए संजुक रास्तक अपनी आवाज को ले जाने के दिशामें कि गल्स नॉट ब्राइट के टरब से बालिवा रोप्ठाम को ले करके एक दिवर्ण से कारिटाला कायोजिन किया गया है इसमें विविंद संस्थाओं के लोग सामिल है और प्रखंड के बियो ग्रिटी सदर के बियो और जिला परिश्वर सदर से यह सभी लोग यहां पर से बनाया जाए इसमें सब्काज गाइन सहयोग से यह सब्कारिक्रम सपर्खों पाएगा नगर थाना छेतर के अलका पूरी में चोरों ने घर में धावा बोला हाला कि चोरों के आहट पाकर गिरी स्वामी जाग गये और खदेर कर एक चोर को पकड़ दिया बात में चोर को पचंबा थाने के सुपूर्द कर दिया गया गिरीडी सहरी छेतर में लगतार चोरों का आतंक कायम है गुरुवार रात भी अलका पूरी इस्थित डॉक्टर कमला सिन्धा के आवास में चोरों ने धावा बोला इस दोरान उनके क्लिनिक का ताला तोड़ कर चोर अंदर उस्ते ही ग्री स्वामी को इसकी भनक लग गई और घर के अने सदस्यों को उठा कर हल्ला गुल्ला किया गया तो एक चोर पकड़ में आ गया पकड़े गए चोर की पहचान मुहम्मद हसी बंसारी के रुप में की गई बाद में चोर को पचंबा पुलिस के हवाले कर दिया गया बताया गया कि पुलिसिया पूचताच में चोर ने अपने आने साथियों के नाम का खुलासा भी किया है इस बाबर डॉक्टर कमला सिन्हा ने बताया कि उनके जागे रहने की वजह से चोरी की घटना तो नहीं हुई लेकिन चोरों की हरकत से पूरा परिवार डरा ऐसे अधर रहे हैं तुम रहे हैं तुम अधर नहीं होता है अधर जाए जाए तुम पीछे के गेट से घुषा था फिर किनले के अधरवजा थोड़ा इसके अंदर किली के अंदर खुषा चेंबर में जो और फ्याइद था वी ब्रॉर से निकालकर ले गया उसके बाद फिर ऊपर गया ऊपर में जा दोखङ के गैट का रॉड़ बॉर के नि के पांत ताल ऱह टोड़ा फिर अंदर खुषा अंदर हम लोग जिस रूम में सोय हुए तिया मेरी बहु अलग सोय हुए थियं मेन अलग सोय हुए थिया उस रूम का जब अब चेह था उस आपनल मेहाल पूंप अलग सिपर में हूं किया खुरे में कि अभू तर भी जब तक फूर्प एधर से खुड़ा है, ढर पूच रहा था पैसा कहा है, पैसा कहा है। जब तक पूच रहा था था, हम लोग पहुंची गए तरवजा खुला, जैसे ही रूम में रिंटर के ते इसको देखें, इसको हम लोग पकरें था मेरा नाम है सागरदास , आपको कोई दूसरा आदमी भेजा एगाए , लेकर बार मालूम भाओ थाना ले गए गए तो मालूम हा यह तो मुस्लिम है और बार भार एगए रेकिना भार ने इतना बार बाहर बाहर भाओ घरख़ущे कोती हमत नहीं पर भाओ जाए इतना है बेगाबाद के लक्षमीपूर गाउं में लगा एक बोर्ड सरकारी विवस्था को मूर चुड़ा रहा है दरसल इस गाउं को खुले में सौच मुक्त छेत्र घोसित किया गया है लेकिन वहां के 10% लोग ही सौचाले का प्रयोग करते हैं सुच भारत अभ्यान के तहट गिरीडी जिले को OTF खोशित कर दिया गया लेकिन इसके जमीनी हकीकत कुछ और ही है महस काग्जों में ही छेत्र को खुले में सौच मुक्त खोशित किया गया है हकीकत में अब तक उस तरह का वातावर निर्मान नहीं हो सका है जिससे लोग सौचाले का परियोग पुर्ण रूप से कर सके अब आप बेंगाबाद प्रखंड का लचमीपूर गाओ को ही देख लीजिए यहां बड़े बड़े अच्रों में बोड लगा हुआ है कि खुले में सौच मुक्त गाओं लचमीपूर महुआर पंचायत ने पढ़ने वाले इस काओं के लोगों का कहना है कि महस दस पर्तीशत लोग ही सौचाले का परियोग करते हैं बाकी लोग अब भी खुले में सौचाते हैं लोगों का कहना है कि यह बोट सरकारे दावों के पोल खोलने के लिए काफी है इस काव में सौचाले परियोग में लाने के लिए कोई गंभीर कदम नहीं उठाए गए इस वज़ा से सिर्फ कागजी खाना पुर्ती हो गई है थाटी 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 परसेंट थाटी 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 परसेंट थाटी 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 था दिपावली के पुर्व त्रयोदसी के दिन मनाये जाने वाले धन्तेरस को मानो किसी की नजर ही लग गई थी लगतार दो दिनों से हो रही बारिस ने धन्तेरस की रौनक को ही लुप्त कर रखा था जहां धन्तेरस को लेकर प्रतियक दुकांदार तयारी के साथ बैठे थे वहीं बारिस ने भी अपना कहर धाया हुआ था हालाकी दिन में रिमजिम फुहारों के बीच बाजारों में लोगों की भीड उमर पड़ी सभी इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रोनिक, सोने चांदी, बरतन बासानादी के दुकानों में लोग भीगते हुए जरूरत के सामानों की खरिदारी करते नजर आए वहीं बाजारों में उमरी भीड के कारण जहां दुकानों में चहल पहल थी, वहीं सडकों में जामादी की समस्याएं भी देखने को मिली धंतेरस की खरिदारी करते हुए लोग काफी खुस नजर आए, वहीं बारिश के कारण थोड़े नाराज भी दिखाई दिये इस दो क्याप कारण दुटिखा दिखाई भी दोड़े कारते हैं मिली काफाईभ कारते हुए लोगल कंभाणों में अन् and में जहां थोकीपर खुस नजर दुड़े हां जहरा वी आछडरों बारिश में बादी कारते हैं प्रीजे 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 रो या स्टाहर्व घर एक ब्रीजे रो तिपन संगर तिस जब है तिपन संगर थे श्याता है आज आज इंदू का इतना बबाद परवर रखतेरस का समय है रखतेरस का दीन है लोग खरदारी के लिए मार्केट में निकलने के लिए अपने परिवार मारवच्चे साथ बेचैन है यह पर आकिस्पी का देन इतना कल और परसो नाइट से ही इतना बारिश दे रहा है कि आदमी चाहतरी बाहर नहीं निकल पारा है लोग किस तरह से निकल कर बाहर जिसको जोड़त कर दिए और किसी अगाले पर्व आ से ताकी आपका वह पर्व है ताकि आपका परको में अच्या तरश से धन्तेरस की तैयारियां बारिस की वज़ा से दिन भर बेहत फीकी रही लेकिन साम के वक्त बारिस थमा तो बाजार गुलजार हो उठा पूरे सहर में खरीदारों के भीड उमर पड़ी तमाम प्रतिस्थानों में लोगों ने जमकर खरीदारी की और अपना पसंदीदा समान अपने घर ले गए दिन भर होई बारिस के बाद साम के वक्त मौसम का मिजास सुधरा तो अचानक बाजार में खरीदारों के भीड उमर पड़ी धन्तेरस को लेकर अचानक साम के बाद बाजार गुलजार हो उठा तमाम दुकानों में खरीदारों की भारी भीर देखने को मिली चाहे वह सोने चान्दी का बाजार हो इलक्ट्रोनिक्स या इलेक्ट्रिक दुकाने हो या फिर बरतन बासन के स्टोर तमाम प्रतिस्ठानों में जमकर खरीदारी सुरू हुई या क्रम देर साम तक चलता रहा इस दोरान बाजार में जाम का नजारा भी देखने को मिला हाला कि लगतार दो दिनों से हो रही बारिश की वज़ा से दुकांदारों की सांसे अटकी थी लेकिन मौसम सुधरते ही दुकांदारों के चेहरे भी खिल उठे बताया गया कि धनतेरस को लेकर करोडों की खरिदारी गिरिडी बजार से हुई है जिसमें वाहन, ज्वेलरी, होम एप्लाइंसेस, बरतन बासन, इलेक्टरिक इलेक्ट्रोनिक सामान सामील रहे कर दो क्रास्ष के तामील रहे, जुकांदार जिसमे भी रहाँ, ज्वेलरी, जिसमें गया जंटकी आए जिसमेंमों सामाना सामील थार्या सामील इलेक्ट्रों के वेलेक्टरों के लिद्साए थिलेक्टर्एक्रणाविक्रणत्सेन अटे बहाँ़ीश्से पुलाईम एज कर दो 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 कि लड़ी यदिज में एnे घ Prompes कि लुझ ए टृब पुमने घरती घरती में गुमने काप्ता है जब करें दो कि जब स्वाइब दो ने जब दो जोगों का मार्केट में उतर गया है खरीदारी करने के लिए लोग सुबह से यहास लगाए बैठे थे कब बारिष रूखे और हम इस लाखा रहे थे कि भगवान ये बारिष रोके और संजोक से यह बारिष नहीं हो ताकि धंतरिष के खरना चाते हैं वो कर सके यह आसा करता है कि अधंतरिष सम्लोगों आच्छा मिए पचंबा इस्थित सारवजनिक दुर्गाइस्थान में काली पूजा की तयारी अपने अंतिम दौर में है यहां मा की प्रतिमा को अंतिम रूप दिया जा रहा है वही अन्य तर की विवस्था भी चल रही है बताया गया कि यहां वर्सों से बड़े स्रध्धा भाव से काली पूजा की जाती है जिसमें आसपास के लोगों का जुटान होता है इस बापत पूजा समीती के दिपक साहू ने बताया कि इस बार भी खूब धूम धाम से पूजा की तयारी की जा रही है रविवार देर साम से पूजा सुरू होगी जो रात भर चलती रहेगी अहले सुबह से प्रसाद वित्रण किया जाएगा गाली पूजा में अधिक से अधिक संक्या है बार लेके पूजा के भागी होगा सहीद भगत सिंग और अस्फाक उल्ला खाँ फुटबॉल टूर्नमेंट का हुआ सांदार समापन जारखंड की टीम ने मारी बाजी महरास की टीम को दो एक से हराया मोंगिया ग्रूप के चेर्मेन सरदार गुनवन सिंग सलूजा समेत कई गनमाने लोगों के हाथों पुरस्कृत हुए खिलाडी अलकापुरी में एक चोर की आई सामत चोरी करने के दौरान ग्रेह स्वामी ने ख़देड कर पकड़ा कि अस्थानिये लोगों ने पिटाई बाद में किया गया पचमबा पुलिस के सुपूर्द योजनाओं में अनिमित्ता की जाज के लिए सरिया परखंड पहुँचे डिडिसी मुकुन दास नगर के स्वारी पंचायत में जाकर की सिकायतों की संपुस्टी कहा कुछ मामलों में गरबरियां हुई है उजागर आगे भी की जाएगी जाज परताल और धन्तेरस को लेकर गुलजार हुआ सहर का बाजार मौसम की दगाबाजी से ससंकित थे दुकांदार वा खरीदार साम के वक्त बारिस छूटी तो उमर पड़े खरीदार देर साम तक हुई जम कर खरीदारी आज के एक में बस इतना ही दिजे पोरे टेम को इजाज़क नमस्कार